हाँ तो रूफ्टे इस वीडियो के अंदर हम K2 इन्फराजन के आईपयो के बारे में बात करेंगे और जानेगे कि इस आईपयो के अंदर आपको कितना लिस्टिंगे इन मिल सकता है और आपको इस आईपयो के अंदर अपलाय करना चाहिए या नहीं चलिए शुरू करते हैं तो इस वी है जानेंगे कि यह कंपणी क्या काम करती है तो कहले कंपणी का नाम से नहीं जाने जाती है और अभी यह कंपणी का नाम K2 इन्फराजन करके यह कंपणी का नाम हो चुका है तुकि जो company ये company EPC services से regarding यापे जो services होती है यानि कि जो construction वगेरा हो गया उसके regarding यापे construction से regarding यापे जो भी materials की requirement होती है developers को तो वो यापे लाके देने का ये company हमें service provide करवाती भी नजर आती है अगर हम उसके अंदर अगर हम कुछ project के अगर हम बात करेंगे तो डिखे water supply से regarding यापे जो projects होते हैं विषके लावा rail road हो गया road construction से regarding यापे जो projects होते है तो विषके regarding जो projects होते है वो ये company हमें handle करती हुए नजर आती है और बाकी अगर हम दिखेंगे तो यहाँ पर यह कंपनियां में trading रिगाडीं जो Services होते है जिस्केन अगर हम दिखेंगे तो non fares metals जो यहाँ पर होते हैं यह कंपनियां में ट्रेडिंग करते हुए नजर आती है यानि कि यह कंपनी आगे manufacturing विद का दे एक टाइम पे आपके चार पंस वजेक हमेशा चल रहे होते है तो उसके एसाफ से यहाँ पर कंपनी के नमर में अच्छी ठीक्टाक यहाँ पर नज़र आती है अब गर में यहाँ पर IP के अबजेक्टिव के बारे में बात करेंगे तो देखे वर्किंग एपिटल यानि की जो यहाँ पर कंपनी का आईपय का आइपयो में आता हो नजर आ रहा है अगर हम कंपनी के बात करेंगे तो 2021 में रंग पैटीस करूर आउन्ड के लगबक कंपनीए का रिवेन्यू का नमबड था लेकर अगर हम 35 करोड के रेवेन्यू पे अगर हम कमपनी के profitability की बात करेंगे hardly 22 लाग के लगबग यहां पे company का profit का number था अगर हम 2022 में अगर हम डिखेंगे around 36 करोड के revenue पे company ने around 3 करोड के लगबग यहां पे company ने loss किया था तो अगर हम डिखेंगे 21 के conversion में कोई ज़्यादा में 2022 में company में growth देखने को नहीं मिली लेकर अगर हम 2022 में अगर हम डिखेंगे company का revenue का number में double चे भी ज़्यादा यहां पे बढ़ता हुआ नजर आए around 75 करोड के लगबग company का revenue का number में यहां पे नजर आता है और उसके अगेंच यहां पे लगबग 11 करोड के लगबग यहां पे company ने profit किया है तो यह इंडिकेट होता है कि लगबग यहां पे 120-130 करोड के लगबग का revenue का number यहां पे company का हो सकता है और अब अगर हम company के earnings से अगर हम बात करेंगे तो 6 करोड 7 लगबग यहां पे company की earnings हुई है तो इसको कर हम annualize करेंगे तो लगबग 12-13 करोड के लगबग का profit का number यहां पे company का annualize यह पूरे 20-24 वाले financial year में हो सकता है तो कहिने के देखा जा तो यहां पे पिछले 2 साल यह company का growth काफी अच्छा रहा है और अगर हम पिछले 2 साल से अगर हम देखेंगे जितनी भी EPC companies चे इनको लगाता है यहां पे order मिलता हुआ नजर आ रहा है लेकिन देखें कहिने के अगर आप देखोगे तो अभी यहां पे election से पहले वाला year था और government की दर से काफी जादा spending हुई है infrastructure sector के अंदर लेकिन यह market में अभी वाच सारे लोकों को ऐसा लग रहे कि यह जो election अभी हो जायागा तो उसके बाद में क्या government उसी तरह से spending करेगी या नहीं करें कि अगर government की spending अगर वहां पे कहिने के infrastructure से related अगर थोड़ी सी भी कम होगी वहां पे कहिने के definitely यह जो infrastructure stock के अंदर जो हमें यह पे P.E.Rating जो देखने को मिली है तो वह कहिने के वहां पे थोड़ी हमें D.Rating होटी वी नजर आ सकती है अगर हम IPO के details के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखे 28 मार्च को यह IP में start उटावा नजर आएगा और 13 अप्रेल को यह IP में close उटावा नजर आएगा 119 के cut-off price पर यह कमपणिया में शेयर्ट देटी वी नजर आ रही है बाराथ सेयर्ट का में यह आपे lot नजर आता है तो आइटिंग यहां प है और यह जो कमपणिये कमपणिया में NSE का SME platform पर यह कमपणिया में लिस्ट वी नजर आईगी अब अगर हम टाइम टेबल के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखे 4 तारी का आपको पता चेल जाएगा कि आपको lotment मिला ही यानिक lotment नहीं मिलता तो 5 को refund मिल जाएगा और 5 को आपको डिमेट अकॉन में share आजएगे अगर आपको lotment मिलता ही और आठ तरी को यह कमपणिया में लिस्ट वी नजर आईगी अब अगर हम वैलिशन के परामिटर्स के अगर हम बात करेंगे तो देखे एजएक यहाँ पे 1500 करोड के मार्केट के अपर यह कमपनी का IP म अगर हम दिखेंगे इंफ्रसेक्श्य के जो में लिडर नजर आता है तो उसका यहाँ पे काफी जड़ा पी एक्सपांशन हुआ है तो उसकी वाज़े से यहाँ पे पूरे और अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे हमें पी एक्सपांशन हुटा होगा नजर आ रहा है तो अगर आप देखोगे अभी इंफ्रसेक्श्य कमणी तो हमें काफी जड़ा डिमांड देखने को मिल रही है तो मेरी काल से देखा जा है अपनी के वैलिशन के इसके अंदर भी हमें पी एक्सपांशन की स्कोब रहेगी और और अगर हम डिखेंगे कमनी मुझे ठीक ता यहाँ पर नजर आती है तो मेरी काल से दो मुझे लगता है कि डेफिनिल्टी आपको यहाँ पर लिस्टिंग इनके लिए अप्लाय करना ह होगा तो इसके हैसाब से मेरी क्याल से लॉंग डिम के यहाँ पर नजर बनाई जा सकती है और उसके लावा मेरी क्याल से लिस्टिंग एनके लिए भी डेफिनिल्टी यहाँ पर अप्लाय किया जा सकता है तो मैं अपको सब कुछ चमझे में आगया होगा अगर आपकी कोई भी क्वेरी से आप कमेंट कीजिए मैं जिरूर आपके कमेंट पर रिपलाई करूंगा ओके दोस्तों थैंक यू अब नाइस दे